हम लाते हैं टॉक शोज और अनलिमिटेट इंटर्टेन्मेंट सिर्फ यूट्यूब पर अगर आपने अभी तक हमारे चैनल सब्स्राइब नहीं किया तो अभी सब्स्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटिस्ट वीडियो के बारे में अफटेट जाने सब्स्राइब कीजिए और हम आपको लिए चलेंगे आपकी फेवरिट वीडियो की तरफ सभी रंग तुम्हारे निकले यनि जो रंग थे मुझमें वो उधारे निकले उनका धावा तक हो रही है मईशत बेहतर और भी ज्यादा मगर मौली खसारे निकले अरे जी रहे हैं इसी हाल में देखें क्या होता है नहीं साल में भाई नहीं होगी बात दूसरी आप तर शीवारे मासर चौजरी ओके डान पास ओके डास दूनिया भर में जहां जहां भी मजाकरा देखा जाता है आप सब को हमारी तरफ से अससलाम अलेकुम वाल अलेकुम अससलाम जाहाल चाले हैं आज तो बड़ा कलरफुल हैं आप सारे ही जी सावीर क्या क्या डिफरेंट शेड्स आपने दियों हैं आज आपकी ड्रेसिंग बहुत अच्छी अच्छा लगता है पूरे इलाके में आपका पापड मशूर है पापड नहीं के दिखा देखा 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 जो गरीब लोग नहीं कि ते अडिमेंगी श्याइगा दी इंब्रियो डिजी इड़े उके ना ना ले आकरो तड़ मूँ छोटा है में कुछ स्पेलिंग भाज़ेगा अगर देखा बताईए वैसे आज में मेरे जहन में एक बात आई तो मैंने का मैं आप तीनों से पूछता हूँ आप तीनों के जो नाम है इफ्तखार ठाकुर अक थाकर ता बतला लेना है उन्हां कि तीरा ना फे ठाकर होना चाहिएदा थाकर का क्या से त्ला है? अब लियाकत मेमूरियल हॉल के अंदर ड्रामा कर रहे थे पेंटो इंटरेबल उच्छा वहां दीकी मामा एक पैंटर थे पैंटर पैंटर अच्छा उन्होंने वहां से ठाकर रखा अब आज वह ठाकर ही अब अब तो बहुत कम लोग मुझे इफ्टार कहते हैं अच्छा बि पहले ठाकर उन्देशी सर वासे बाई तलवारां चुक दे जिम्मेदारियां चुक दे ए ठाकर कहता सोड गया चुक लेंदा बड़ा फरक होता है सर हम तीनों अगर जा रहे हूं तो जो आवाज आती है दिखे उसमें कितना फरक आता है आता है ओए पिया इसके ओए उदास ठाकर साहब वग़र आप पिया कैसे बने सर मेहा कमाली एडरामा कर रही है थी नवहा नम्हाई ते टैडी साम आच लगथ दो भी सूपरस्टार्स न तारक टैडी साम चाही था ठीक है नाम राके में रुबीनम शाहबा को चला गया है वहाद की तारिक टेडी साने मिरे नहीग्स का ना किसी बज़ड़े होया। प्रएंसे जि sc उदास का बताए मुझे वासे भाई ये ऐसल स्टोरी नहीं बताएंगे मैं आपको बताता हूं सर मैं सोचे हैं कि ऐसा ना हो ना जईदा जड़ा पाकस्तान दे वेच ना होगे उसे गुर्बा चौफ राख लेंगे एक इंडिया में पंकज अदास हैं एक पाकस्तान में अक्रम अदास हैं वो इंडिया में अदास बैठे हैं मैं आपके सामने अदास बैठाँ बड़ी इंट्रेस्टिंग एक वो है कि तीनों साहिवान की जो नाम है वो किसी ना किसी तरीके से कभी कहीं किसी ने रखती है दो केस में तो हीना नियाजी सर पार राजी अक्सप्रेस ते जान दी सी ते कुड़िया नू चोड़ बल दी सी है साढ़ी बास से भी जे बुलाते हैं हैं आज की पहले मेमान को जो के खासतों पर तश्वीफ लाई है कराची से और यह उन एक्टर्स में से हैं जिन पूरे पाकिस्तान को फखर है अगर आप एक अच्छे एक्टर है तो आप ये कोशिश कर सकते हैं कि आप इन जैसा हो और अगर आप मेरे जैसे एक्टर हैं तो आप सिर्फ हस्रत से देख स तकते हैं की एक्टिंग को आप सब की तालियों में मौतरमा सानिय साइद और सानिय जी का साथ देंगे मारे खास तोर पर राउल पिंडी से हैं मेमान पिछले सार बेटल दे बैंड के इंदर आपने उनको देखा और इन नड़कों ने पिंडी का नाम बहुत मशूर किया और किये जा रहे हैं आप सब की तालियों में दे पिंडी बॉइस सर आज बहुत ही खास मेमान है अच्छा जी मुद्रमा मैं रियल फैन और इनकचेरा आप 24 गंटे जब भी देखेंगे मुस्कुराई रहा होगा बहुत खास तरपे आँखें मैं आपके लिए एक शेर लाया हूँ जी के आवार्स की बहारें खिल उठी हैं फैनों की कतारें सज गई हैं गूज उठेगा ये हाल तालियों से क्योंके जिसका नहीं कोई सानी वो सानी यां साइद आ गई सर मेरा शेर आज स्टूडेंट्स के लिए लड़कों के लिए और पिंडी वॉइस के लिए जहां देखो इशक के बिमार बैटे हैं क्या बात है हजारो मर्गे लाखो तियार बैटे हैं बरबाद करके अपनी तालीम लड़कियों के पीछे फिर केते हैं दुआ करना बेरोस गार बैठे मातर तर चलो कि निवाइज लग रहे हैं जे जो मैंनो सूंडि वॉफ क्या मतलब यार मैं समझा है नहीं को शिश्टर बैठी यहार यहार प्यारे लग रहे हैं माशारा ऐसी कि टारेस है अदील उनके एंगांदे लाओ टीरे हो तुभी एक स्टाइल है आपको क्या पता सानिय जी क्या हाल चाल है आपके पहले तो यह बताईए कि यह जिस तरह इन्हों ने ठाकुर साब ने कहा कि माशाला बहुत एक हमेशा मुस्कराता हुआ चेहरा और यह चेहरा हम पिछले 30 साल से माशाला ऐसे ही देख रहे हैं कि वो बड़ा एक सॉफ्ट एंड सटल मुस्कराता हुआ चेहरा ओल दो जो आपने कैरेक्टर्स कर दी हैं पिछले 30 साल के अंदर वो इतने इंटेंस और इतने भारी कैरेक्टर्स थे कि पता नी उनका कितना निशान बाकी रह गया है ये तो आप जानती होंगे बेहतर हमें नजर नहीं आता शुक्र है कि नहीं आता लेकर मैं तो अक्टर हूना कैसे नजर आएगा आपको नहीं मगर मैं ये भी जानता हूँ कि आप उन अदाकारों में से हैं जो के बहुत हसास हैं ये तो मैं नहीं कह सकती लेकिन हाँ जिस तरह का काम मैं करना चाहती हूँ उसके लिए खुशकिस्मती है मेरी के मैं थोड़ा सा हसास हूँ क्योंकि शायद उसकी जरुरत थी मुझे अगर ना हो तो हम वो करी नहीं सकते हैं जो हम कर रहे हैं बहुत तकलीफ दे काम है उसके लिए हम अक्टर्स अक्टर्स काफी अपने आपको ईजा पहुचाने वाले लोग होते हैं बिल्कुल हम सब वो एमोशन एक्सपीरिंस करते हैं जो हमारा अपना नहीं है मुझे ये बताएं कि 30 साल होने वाले हैं 89 से स्टार्ट हुआ जब टीवी के उपर आप पाकस्तन टिल्विजन पे नजर आई थी और उसके बाद फिर 91 से तो खेर ड्रामो की एक भरमार शुरू हो गई इसके बाद एक के बाद एक ये जितने कारेक्टर्स आपने किये हैं इन्होंने कितना डैमेज किया सानिया साइथ को अच्छी ऑपोजिट शायद हुआ है इन कारेक्टर्स ने मुझे एजुकेट किया है असल में जब हम हम लोग कोई सिर्फ पढ़के तो आते नहीं ना कोई ट्रेनिंग होती है हमाई पास मैंने सिर्फ अपने असातजा को देख कर सिखा जो हमारे टेलिविजन के अदाकार थे उस वक्त हमने उनको देख देख के सिखा तो मैं बहुत छोटी थी उस वक्त जब मैंने अक्टिंग करनी शुरू की तो इन कैरिक्टर्स ने मुझे इमोशनली एजुकेट किया है और जो स्कार उनका रहता है हमेशा आप तो कामोडी करते हैं और भितरीन करते हैं आपको पता होगा कि उसका भी स्कार रह जाता है आपकी जब आप इतनी हसी और सर जानते हैं आप सब जानते हैं कि जब आप इतनी हसी अपने अंदर से कुए में बालटी डाल डाल कि जब आप निकाल रहा हुते हैं तो अंदर से you are getting empty every time इसी तरह हम जितना आपको इमोट करने पे मजबूर कर रहे होते हैं अपने साथ तो हम भी अपने आपको एमटी कर रहे होते हैं इसलिए बहुत जरूरी है कि आप अपने इर्द गेद ऐसे लोगों को रखें जो आपको रिचार्ज करते रहें पाइने ना दियानक लागा वे लो सुते थे नहीं कि देवा जाट नहीं लगर आपका इर्द गेद वो लोग हैं आपने रखे रहे हैं बहुत सारे दोस्त अबाब फैमिली बच्चे जिनके साथ मैं थियाटर करती हूँ वो बच्चे मेरे दोस्त और बहुत सारे मेरे पैट्स हैं वो सब लोग वो सब चार्ज करते रहते हैं जासिम भाई कैसे हैं आप पिंडी बॉय पहरे तो यह बताएं कि यह नाम आप इसे किसे ने रखा था हमने मिलकी रखा था तो यह क्या ऐसी थौट थी क्योंकि पिंड तब चेंज किया है इट वस अल्विस किंसिरे टो भी स्लैंग जो के यूज करते थे में याद नाइंटी ज के अंदर यह शुरू किया से इसलामबाद के लोगों ने के वो पिंडी को और फिर उसके बाद अब आप लोगों ने जिस तरीके से स्लैंग को कूल बना दिया हु मैं एक्सपेक्टि कर थे कि पॉलिटिशन इतनी एजली अवेलिबल है हम सब के लिए मैं एक इंटर्व लेना था उनका जब यह गाना हेट होगया सोशल मीडिया पर तो मैं एक डॉक्यमेंटरी बनाई मैं तमाम मशूर पिंडी बॉइस के इंटर्व ले फिर मैंने उनका इंटर्व लिया उसमें तो उनने मुझे जो टाइम दिया उनने का जी आजाया हम चले के वहां पर बड़ जादा मैं चाहरा था कि कुछ मज़े की चीजे मैं उनसे इंटर्व में निकालूंगा या जुगते वह मारेंगे गाना भी सुनाया मैंने उनको बड़ क्यूंके व मताथ वि मैं वेचन अवा फिंदियां वी मैं रखे हरे ले वी लेलू किन्ने पैसे बने तेरे सबजी दे, सबजी दे नार सानुता नियामी दे, थोड़ियां जी हरियां मर चांपड़ा, सबजी तु कठी कारशा परी चिपा। अधील आप कुछ बोले तो सब्सक्राइब आप कोशिश कर रहा हूं ना बोलू कि मुझे पता है कहीं नहीं से पकड़ा जाओंगा आप पकड़े वैसे भी जाएंगे इसलिए बहतर है क्या बोले तेर तो जालस हों दिना तूब दे रखे आज रूखे हुए साजन को बहत याद किया उसकी हर एक ही टेंशन को बहत याद किया जबचे रूखा है वो जिन्ता है चाए बिस्किट पर साल बदला है तो सालन को बहत याद किया बुजगाओं में था घर घर ही चलाया जाता शेहरवालों ने उसी दन को बहुत याद किया, याद किया है झाल को बहुत झाल थाद किया उसी दूख खाद किया है